कोटा में गोविन दगर इलाके के बजंगनगर में खुले सराप के ठेके का मैलाओं ने जम कर विरोद किया एक दिन पहले ही यहां सराप का ठेका खोला गया था इसके बाद मैलाओं ने सराप ठेकेदार के खिलाफ मोर्चा खोलते हुए हंगामा कर दिया और ठेके को बंद कराने की मांग की गई परदसनकारी मैलाएं ठेके के अंदर तक जा पहुची और ठेकेदार को खरी खोटी सुनाई मैलाओं का आरोप है कि रियाइशी इलाके में ठेकेदार ने सराप की दुकान खोली है जिसके चलते यहां से गुजरने वाली मैलाओं को शराबियों के आतंग का सामना करना पड़ेगा महीं ठेके के नजदीक ही एक स्कूल भी है जिसके कारण बच्चे शराप की दुकान के सामने से होके गुजरेंगे तो उन पर भी इस माहोल का बुरा असर पड़ेगा ऐसे में मैलाओं ने मांग किये कि यह ठेका यहां से हटाया जाए महीं ठेकेदार का कहना है कि पहले यह ठेका प्रेम नगर फस्ट में चल रहा था लेकिन उस जगे बिक्री कम होने के कारण लोकेशन बदल कर आपकारी विबाग ने यहां ठेका खोलने की अनुमती दी है मैलाओं के हंगामे की सूचना पर उद्जोग नगर साना पुलिस भी मोके पर पहुँची और मैलाओं से समझाईश की गई मैलाओं ने ठेके के बार काफी देर तक हंगामा किया और ठेके को वहाँ से हटाने की मांग पर अड़ी रही लड़किया भी निकलती है क्या वो सेब रह पाएंगी यहां पर बहु बेटा सब निकल रहे हैं अश्चा अब लोग चाहते हैं बंदों ना चीए प्यों चाहते हैं यह बाहर बेट पाएगा वह बेट पाएगा अम बेटेंगे तो बढ़ेगे उनकी इंके लड़के 15-16 साल को दुखान पे बेट पाएगे निकी बेट पाएगे लोग अपर लोग आदे शिकायत करूं हमारे यह परेसां यह को आम बेट ते बढ़ेगा अपकरी ने इसकी लोकेशन दे रखी है लोकेशन हमने चेंज करा के दुकान डाली है अब आपकरी विभाग ने लोकेशन दिये सारे रूल रेगुलेशन जो चीज आपकरी के हुति हो देखकर दिये अब हम यह शराब की दुकान खोल रहे तो इग्रोध कर रहे हैं यह लोकेशन पहले कहीं और चल रही इसको अपने चेंज करा के लोकेशन डाली है यह लोकेशन चल रही थी प्रेम नगर फश्ट में वहां से क्यों बढ़ना वन वहां पिक्रिया नहीं है दुकाने बहुँत कोटा के खबरों से अपडेट रहने के लिए यूट्यूबर सब्सक्राइब करें कोटाखवर.com पर और हाँ बेल आइकन दवाना ना भूले।